अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? होपफुली सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और मैंने रात में सौंफ जो थी वो पानी में भिगो के रखी हुई थी। काफ़ी अरसे से जो था वो ज़ीरा पानी पी रही थी, लेकिन अब कुछ दिन जो है वो सौंफ वाला पानी पीऊँगी। और सौंफ जो है वो डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी है। तो सुबह उसी पानी को जो था वो मैंने बॉयल दे दिया था और अब मैं उसको छान के तो इसमें अगर आप चाहें तो हनी भी ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें कुछ भी ऐड नहीं करूँगी क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है और फिर नहीं दिल करता इतना ज़्यादा गर्मी में इस तरह हनी वगैरह पीने का तो मैं बस इसको ऐसे ही पी लूँगी। साथ में मैं अपने लिए बना रही हूँ ऑमलेट और बिल्कुल नॉर्मल एक एग से बना रही हूँ ऑमलेट और धनिया लेके आई थी फ़्रेश तो सोचा कि जितनी देर में ऑमलेट बन रहा है उतनी देर में धनिया जो है उसको काट लेती हूँ, फिर उसको वॉश करके रख दूँगी और जब वो पानी सारा ड्रेन हो जाएगा तो उसको फिर पैकेट में डाल के फ्रीज़र में रख दूँगी। तो थोड़ी सी चीज़ ऊपर लगाई थी और एक ब्रेड का पीस लिया था और नाश्ते के साथ फिर मैंने खाया गुलाब जामुन और अब जो है मैं बना रही हूँ केक। केक की जो रेसिपी है वो मेरे चैनल पे ऑलरेडी है chocolate cake की और उसी वे से मैं बना रही हूँ। तो मैंने वही सेम टू सेम प्रोसीजर किया था और ये वाला केक जो था ये भी मैंने किसी को देना था तो इसी वजह से मैंने बनाया था। तो सेम मैंने दो कप मैदा लिया था और इसमें मैंने थ्री फोर्थ कप जो है वो मैंने कोको पाउडर डाला है, बाकी सॉल्ट डाला है, baking पाउडर डाला है, baking सोडा डाला है और इसको जो है वो मैंने अच्छा से जो है वो छान लूँगी और एग लिए उनको बीट करना है। अच्छा यहाँ पे एक और बात आप लोगों से शेयर करूँ कि अगर किसी के पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो आप हैंड बीटर से भी जो है उसको अच्छा सा मिक्स कर सकते हैं। और जो chocolate cake है उसके लिए इतना ज़रूरी नहीं है कि आपके पास जो है वो इलेक्ट्रिक बीटर होना बहुत ज़रूरी है, आप लोग हैंड बीटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो शुगर ऐड करूँगी और इसमें मैं शुगर कम ऐड करूँगी। आप लोग वैसे तो दो कप रिक्वायरमेंट है, अगर आप लोग चाहें तो पूरी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप बहुत मीठा पसंद करते हैं, लेकिन क्योंकि मैंने इसमें चॉकलेट वगैरह ऐड करनी है तो इसलिए मैं शुगर जो है वो कम डालूँगी। और ये सेम प्रोसीजर जो था वही है जो मैंने लास्ट अपने जो मैंने केक वही प्रोसीजर मैं इसमें करूँगी और लेकिन सिर्फ मैंने इसमें एडिशन जो की थी मैंने इसमें सावर क्रीम ऐड की थी। अच्छा अगर किसी के पास सावर क्रीम नहीं है तो आप बिल्कुल ऐड नहीं करें, ये कोई ये बिल्कुल ऑप्शनल है, ये ज़रूरी नहीं है कि आपके पास सावर क्रीम होनी चाहिए। मेरे पास पड़ी हुई थी और मुझे इसका यूज़ जो था नहीं समझ में आ रहा था क्योंकि डाइट पे हूँ तो सोच सावर क्रीम जो है वो इतनी ज़्यादा यूज़ में नहीं आ रही थी तो सोचा कि चलो केक में डाल देती हूँ। तो इसी वजह से ये मैंने हाफ़ कप जो है वो सावर क्रीम इसमें डाली है और साथ में मैं इसमें वनीला एसेंस डालूँगी और डालने के बाद इसको मिक्स कर दूँगी और फिर ड्राई इंग्रेडिएंट और जो वेट इंग्रेडिएंट है उनको जो है वो अच्छा सा मिक्स करके और ओवन जो है वो प्री हीट करने के लिए रखा हुआ है वन एटी पे तो उसमें डाल दूँगी। डिपेंड करता है आपके ओवन के टेम्परेचर में, आप पंद्रह मिनट के बाद इसको चेक करें और टूथपिक डाल के उसके बाद देख लें, अगर टूथपिक जो है वो अच्छे से जो है वो निकल आई है, बिल्कुल साफ़ है तो केक डन है, लेकिन अगर हल्की सी भी वेट है तो केक अभी डन नहीं है, तो आप उसको पाँच चार पाँच मिनट के लिए और छोड़ दें।
गरम गरम पानी में जो है वो कॉफ़ी का एक चम्मच डाला है और इसमें कॉफ़ी भी ऐड करूँगी। और मैं जो हूँ आजकल कुछ ज़्यादा baking इसलिए भी कर रही हूँ क्योंकि मुझे बहुत शौक़ होना शुरू हो गया baking करने का। और जो कहते हैं ना कि अब अगर आप लोग बनाते जाओ, हर बंदा जो है वो पहले टाइम से परफेक्ट नहीं होता है। तो जो परफेक्शन होती है ना वो टाइम के साथ साथ ही आती है, कोशिश करने से आती है। तो मैं भी जो हूँ वो कोशिश कर रही हूँ, मैं बिल्कुल परफेक्शन नहीं मेरे में अभी है, कुछ भी नहीं है अभी तो बिल्कुल मेरा स्टार्ट है। लेकिन यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह जो मैं अपने पहले जो baking देखती थी उससे अब की जो baking देखती हूँ, मुझे फिंगर टिप्स पे आ गया है सब कुछ कि मुझे कितना क्या क्या डालना है और किस तरह डालना है। तो मैं, मेरी जो केक की बेस है, जो उसका, उसमें जो इतना मॉइस्चर होता है ना, जो केक का स्पंज होता है, अगर वो अच्छा बना होता है ना तो आपका केक सिर्फ स्पंज पे होता है। क्योंकि उसके बाद जो डेकोरेशन है, जो ऊपर सब कुछ लगना है, आ, वो तो बाद की बात है ना। लेकिन अगर स्पंज ही अच्छा नहीं होगा, हार्ड होगा स्पंज या स्पंज चूई होगा, तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह स्पंज जो है वो बहुत अच्छा बनना शुरू हो गए हैं, अल्लाह का शुक्र है। और अभी जो है आ, कोशिश करती जा रही हूँ, बीच बीच में बहुत ज़्यादा baking नहीं करती हूँ क्योंकि ख़ुद अगर खाना होता है तो घर में नहीं इतना ज़्यादा baking करती। लेकिन जैसे अगर मैंने अभी किसी को देना था तो इस वजह से सोचा कि चलो ये करना चाहिए। तो केक जो है वो रेडी हो गए थे, उनको मैंने कवर करके रख दिया है। और साथ में अभी जो है वो मैंने चॉकलेट ली है, ये मिल्क चॉकलेट ली है। अगर आप लोगों को डार्क चॉकलेट पसंद है तो आप डार्क चॉकलेट यूज़ कर लें। डार्क चॉकलेट जो है ये बच्चों के लिए बना रही थी, तो बच्चे नहीं इतने शौक़ से डार्क चॉकलेट खाते क्योंकि उनको कड़वा लगता है उसका फ्लेवर, तो मिल्क चॉकलेट ली है। और मैंने इसको मीडियम जो है वो लो रखा है फ्लेम पे बिल्कुल थर्टी सेकेंड के लिए, क्योंकि चॉकलेट बहुत जल्दी बर्न हो जाती है। तो रिक्वायरमेंट जो है बस वो इतनी सी है कि अच्छी सी ये मेल्ट हो जाए। और उसके बाद कोई सा भी बटर पेपर लेके तो उसके ऊपर आप इसको इस तरह फैला लें और स्पैचुला से जो है वो अच्छा सा इसको जितना फैला सकते हैं उतना फैला लें। और उसके बाद इसको ठंडा करने के लिए काउंटर पे छोड़ दें या फिर फ्रिज में रख दें, फ्रीज़र में रख दें। और इसको बस मकसद ये है कि अच्छा सा ठंडा हो जाए। तो जब ये चॉकलेट अच्छे से फैला लूँगी तो उसके बाद मैंने जो है पिस्ते जो थे उसको मैंने हल्का सा छुरी के साथ उसको काट के तो मैंने वो थोड़े से पिस्ते उसके ऊपर डाल दिए थे और थोड़ा सा कोको पाउडर डस्ट कर दिया था। तो ये करने के बाद इसको मैं रख दूँगी फ्रीज़र में और साथ में मैं बना रही हूँ गनाश। और गनाश बना के मैं इसको भी रख दूँगी ताकि ये भी अच्छे से जो है ठंडी हो जाए, क्योंकि मैं फ्रिज में नहीं रखूँगी क्योंकि फ्रिज में बहुत जल्दी फिर हार्ड हो जाती है। तो मैं इसको काउंटर पे ही रहने दूँगी, किचन काउंटर में, ताकि जो है ये अच्छी सी जो है वो सेट हो जाए। और एक चम्मच जो है मैं इसमें नुटेला डाल रही हूँ। ये नुटेला जो है ये ऑप्शनल है, और गनाश में अगर नहीं भी डालें तो आप क्रीम और आप चॉकलेट से भी जो है वो गनाश बना सकते हैं। तो अभी ये देखिए ये जम गई थी और उसके बाद मैंने इसके फ्लेक्स निकाल लिए हैं और जो बड़े बड़े वाले हैं वो मैंने केक के लिए निकाल लिए हैं और बाकी जो बचेंगे तो वो मैं उसको जो है चॉकलेट को क्रश कर लूँगी हाथ से और हाथ से क्रश करने के बाद मैं वही चॉकलेट जो है वो केक के सेंटर में उसको जब मैं क्रीम की फिलिंग करूँगी तो मैं केक के सेंटर में डाल दूँगी। तो इस तरह जब केक दरमियान में से कट करेंगे तो उसके जो जब खाएंगे तो क्रीम के साथ जो फ्लेक्स हैं चॉकलेट के वो भी उसका भी टेस्ट आएगा तो बहुत मज़े का लगता है। तो अभी जो है मैं उसकी फ्रॉस्टिंग बना रही हूँ, मैं बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग बना रही हूँ, वनीला बटर क्रीम। और ये मैंने बटर लिया है। अब इसमें जो है रेशो जो होती है वो टू बाय वन की होती है। जैसे अगर आपकी वन वन पोर्शन जो है वो आपका बटर है तो टू पोर्शन जो है वो आपकी शुगर होनी चाहिए। आइसिंग शुगर इसमें लेते हैं, इसमें इसमें कैस्टर शुगर ऐड नहीं होती, आइसिंग शुगर ही इसमें ऐड होती है। और ये मैं छान के डाल रही हूँ ताकि अगर ये देखें जैसे इसमें गुठली थी तो गुठली जो है वो ना हो और छानी होती है तो फिर मिक्स करना इजी होता है। और छानने की जो रीज़न है वो इस वजह से भी है क्योंकि पाइपिंग बैग में अगर आप यूज़ करते हैं ना तो फिर एयर नहीं आती है। तो अभी जो है मैंने इसको थोड़ा सा मिक्स किया था। मिक्स करने के बाद अभी मैं इसमें चॉकलेट जो मैंने गनाश बनाई हुई थी थोड़ी सी जो है वो ठंडी हो गई थी तो मैं थोड़ी सी इसके अंदर ही डाल दूँगी। और डालने के बाद फिर मैं इसको कंटिन्यूसली बीट करूँगी ताकि ये अच्छी सी जो है ना ये चॉकलेट फ्रॉस्टिंग रेडी हो जाए। अगर आप लोगों को लगे कि आपकी जो बटर क्रीम है वो थिक हो रही है तो आप उसमें थोड़ी सी क्रीम ऐड कर दें और अगर पतली है तो उसमें थोड़ी सी आइसिंग शुगर ऐड कर दें। और ये रेडी हो गई थी। थोड़ी देर मैंने इसको फ्रिज में रखा था कि ठंडी हो जाए, स्प्रेड करने के काबिल हो जाए। और अब मैं जो है इसको स्प्रेड कर लूँगी। और इस स्टेज पे जो है मैंने इसमें यहाँ पे मैंने इस पर ये लगाने के बाद वही जो फ्लेक्स थे वो मैंने इस पर ऐड किए थे और उसके बाद दूसरी लेयर लगाई थी, उसके ऊपर चॉकलेट लगाई थी, बाद में गनाश का स्प्रेड किया था और बाद में मैंने साइडों पे जो मैंने चॉकलेट फ्लेक्स बनाए थे वो मैंने लगाए थे और दरमियान में मैंने स्मार्टीज़ जो थी वो ऐड की थी और मेरे पास स्टार्स और हार्ट के जो थे वो डेकोरेशन थे तो मैंने वो बीच में स्प्रिंकल से वो मैंने बीच में ऐड कर दिए थे। और मेरे फ़ोन की हो गई थी चार्जिंग ख़त्म, तो मुझे जब <laughs> मैंने चार्ज करने पे लगाया तो साथ ही भी मैंने केक भी बना लिया था। तो ये कुछ कुछ इस तरह का था और ये मैंने साइडों पे जो थी सारी गनाश लगा दी थी और फ्लेक्स लगाए थे और लगाने के बाद दरमियान में जो थी मैंने सारी जो स्मार्टीज़ डाली थी और हार्ट वाले जो थे स्प्रिंकल्स डाल दिए थे। तो कुछ कुछ मेरे केक की लुक थी वो ऐसी थी और इन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा बना था। तो उम्मीद है कि आपको आज का भी व्लॉग अच्छा लगा होगा। और मुझे अपनी दुआ में याद रखें, मुझे Instagram पे भी फॉलो करें और अपना आप सब बहुत सारा ख्याल रखें और मुझे अच्छा अच्छा फ़ीडबैक भी दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।